दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने लें मनोज दे और सवरोव जूशी व्लॉग के बारे में तो इन दोनों के बीच जो है एक मिस अंदस्टेंडिंग के वाज़े से बहुत बड़ी कंट्रोवर्सी क्रियेट हो चुकी है और इस कंट्रोवर्सी के बाद सवरोव जूशी व्लॉग ने जो है मनोज दे को इंस्टाग्राम पर ब्लॉग कर दिया है जबकि पहले सवरोव जूशी मनोज दे को इंस्टाग्राम पर फॉलो करते थे और इंस्टाग्राम पर ब्लॉग होने के बाद मनोज दी ने अपने इंस्टाग्राम स्टोरी पर एक स्टेट्मेंट लिखा है जहापर आप लोग पढ़ सकते हो मनुजी ने लिखा है देरे-देरे काम्याभी मिलना ही सही है आचानक जादा काम्याभी मिलना भी जहर की तरह काम करता है तो इस statement को पढ़ने के बाद तो यही clear होता है कि सवरु जोशी के लिखा गया था क्योंकि सवरु जोशी के व्लॉग जो है वह आचानक बहुत ज़्यादा वाइरल होने लगे और अभी के टैम पे सवरु जोशी इंडिया के टॉप व्लॉगर में आते हैं साथी उन्होंने एक सेकंड स्टोरी दाली जहापर उन्होंने लिख देखते रहे ना तो अगर आप मनोजदे को फॉलो करते हो तो आप लेगों को पता होगा कि मनोजदे अपने फैमिली के साथ डेली गाया हुआ था जहां पर उसने लक्षे चोधरी के साथ भी वीडियो बनाया है यानि कि मीटप क्या है और साथी जो है सवरु जोशी के पर प्यूश को बोलता है हेलो ब्रो कैसे हो तो इसका जाब जो है प्यूश ने बहुत ही कम आवाज में दिया और उसके बाद तुरांद बाद जो है सवरु जोशी ने मनोजदे को यह कहा कि जब यह नए लोगों से मिलता है तो थोड़ा घबरा जाता है और नए लोगों स तो इसी वीडियो क्लिप के वाज़े से बहुत सार लोग प्यूश को हेट देना स्टार्ट कर दिये यह कहते हुए कि प्यूश में बहुत जादा एटिटूड आ गया है प्यूश किसी से सही से बात नहीं करता उसके बाद जो है इनके कमेंड में आप लोग कमेंड सेक्शन तो मनुश्दे ने अपने वीडियो में गोलु से यह कहल वाया था कि प्यूश घमंड यह था कि उसे स्टार्टिंग में और उसकी पूरी वीडियो को देख जिसे उसका ओडियो रेटेंशन बढ़े और उसकी वीडियो को रीच और जादा मिले तो आभी की टाइम पे वह यूटूब से डिलेट हो चुकी है जिसका थमनेल था प्यूश घमंड यह और उस वीडियो में जो है गोलु ने भी एक स्टेटमेंट दिया था कि प्यूश सही से बात नहीं करता प्यूश घमंड यह जो कि सिर्फ स्टार्टिंग का पाट था और आगे वीडियो कुछ और थी और जो सवरोव जोशी ने मनोजदे को ब्लॉग किया था वो भी इसी वीडियो के थमनेल या और टाइटल को देखने के बाद ही शायद उन्हें ब्लॉग किया था या और दोनों के बीच में कुछ मिसंडरस्टेंडिंग हो चुकी होगी उसके बाद दो दिन पहले जो ह अप लोग मनोजदे के व्लॉग वोले चैनल पर जाके इस वीडियो को देख सकते हो तो स्टेट्मेंट एड करने के बाद कुछ टेम बात जो है मनोजदे ने सवरोव जोशी के भाई यानिकी साहिल जोशी को इंस्टेग्राम पे कॉन्टेक्ट किया और उन लोग के की इंस प्यूश की वज़ए से क्योंकि लोग कह रहें कि प्यूश में बहुत जादा एक्टीटूड है और आप लोग ये एक और क्लिप देखो ठाटा फिर मिलेंगे थेक असवरब भाई जब मनुस्दी जो है शौरूजूश की घर से जा रहा था तो मनोजदे ने जो है सभी को बाई किया और प्यूश को भी बाई किया था और साथी जो गोलू था गोलू ने भी प्यूश को बाई किया तो प्यूश ने एकदम रूडली तरीके से उससे हाथ मिला है और उसको बाई किया तो यह इस क्लिप देखने के बाद भी बहुत सार लोग जो है प्यूश को हेट करने लगे बट अगर आप लोग देखो तो प्यूश और सवरो जोशी ने एक लक्षे चोधरी के साथ भी वीडियो बनाई थी जहापर उन्होंने ये क्लियर किया था कि बहुत सार लोग उनसे म सवरो जोशी और प्यूश ने लक्षर चोधरी के साथ भी यह वाले केस को हमें बताया था क्लियर किया था कि बहुत सार लोग उनसे मिलने आते और वह उनकमफेटेबल फेल करते लोगों के साथ और सेम चीज़ प्यूश के साथ भी हुई जब वो नीन में से उठकर आया त बड़ जब वो उसे पहचानता ही नहीं तो उससे सही से बाद भी नहीं गया तो आप लोगों क्या लगता है कि प्यूश गलत है या मनोजदी गलत है या मनोजदी ने जो यह कंट्रवर्सी जान मुझके क्रेट की आप लोग मुझे कमेंट में जरूर बताना